सब्सक्राइब आज की वीडियो में मैं लाई हूं कुछ चोटी चोटी सी टिप्स और रेस्पीस जो कि आप सबको बहुत पसंद आएंगी और बहुत ही हैल्फुल रहेंगी फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही जो बैल आइकन आएगा ना उसमें आल वाले बटन को जरूर प्रेस कर देना तो फिर वीडियो शुरू करते हैं आज मैं सबसे पहले बनारी हूं क्यूमिन वॉटर जीरा वॉटर बहुत एफेक्टिव है एसिडिटी में गैस में अफारा हो जाता है कही बार कुछ खाया प बड़ी बात ही वेट लूज करने में भी बहुत अफेक्टिव है तो फिर इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमने जीरा भूना है तो मैंने पैन लिया है चाहे तो आप तबे पर भी इसको भून सकते हो तो दो चम्मत जीरा हमने लेना है बस और इसको गैस की फ्लेम और इसमें डालेंगे हम पानी तो पानी मैं इसमें डाल रही हूं दो गिलास पानी जब हलका सा गर्म होने लगे न तब इसमें हम डाल देंगे जीरा जो हमने भूना है इसको डाल देंगे इसको अब हमने थोड़ी देर ऐसे ही बॉइल होने देना है मतलब इतना करना है कि ये जो दो ग्लास पानी है ना ये बॉइल होते होते डेड़ ग्लास बन जाए यानि वन एंड हाफ ग्लास बच जाए इतना हमने इसको बॉइल करना है दो तीन मिनट लगेंगे पीरा वाटर जो है गैस अफारा एसिडिटी वगएरा में बहुत ही फायदेमत है तो पहले के ट पाइदा होता है लेकिन उसके साइड एफेक्ट भी बहुत होते हैं और अगर हम इसे बनाकर पीए तो इसके कोई साइड एफेक्ट नहीं है और इसको बनाने में टाइम भी नहीं लगता और घर में जो समान मुझूद है उनी से बनता है में तो इसमें जीरा ही डालना होता गेस को बंद कर देंगे जब ठटबा होगा तुसको चान आप ये त्यार हो गया है कॉंसं ट्रेटेटी जीरा यानि यह जो तोड़ा जीरा पाणि बनाया है इसको हम। डेल्यूट करके यानि थोड़ा सा इसमें पानी मिलाकर पीएंगे इसको एक ग्लास में मैं बना रही हूँ वैसे आप चाहो तो इसे लिउक वाम कोसा कोसा सा भी पी सकते हो लेकिन जो जीरा होता है वो ठंडक देता है पेट में ऐसीडिटी खतम करता है इसलिए इसे थोड़ थोड़े से आइस क्यूब और इसके उपर डालेंगे थोड़ा सा लेमन जूस और साथ में यह डाल रही हूं मैं थोड़ा काला नमक और रेगुलर नमक तो नमक जो है काला नमक और लेमन जूस यह सब भी ऐसीडिटी में बहुत अच्छे होते हैं और वेट लोज करने में कि बहुत एफेक्टीव होते हैं इसमें मैं डाल रहे हूं जीरा व्ोटर तो पूरा नहीं डालेंगे क्योंकि काफी ठीक है तो यह देखंगो मैंने डाला है अब इसमें साधा पानी डाल देंगे या फिर आप इसमें सोडा भी डाल सकते हो दोनों में से उच भी डाल सकते हो अगर आप इसमें थोड़ा मीठा डालना चाहते हो तो थोड़ा से पीसी उचीनी डाली जा सकती है और वेट लॉस के लिए पीना चाहते हो तो आप तो यह हमारा जीरा ड्रिंक बनकर त्यार हो गया है आप इसको नाश्टे के बाद जैसे सुबह खाली पेटनी लेना नाश्टे के बाद खाने के बाद कभी भी ले सकते हो या रात में डिनर के बाद भी लिया जा सकता है अब मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ अक्सर हम इस तरह की cold drinks वगेरा घर पर लाते हैं और जब हम इसे use करते हैं आदी use हो गई या थोड़ी use हो गई उसके बाद जो बच जाती है उसमें से gas निकल जाती है वो पीने में अच्छी लगती है ऐसे लगती है जैसे कोई colored मीठा पानी सा पी रहे हैं तो वो फिर waste हो जाती है उसे हम destroy कर देते हैं और उसे पीते नहीं है तो इसके लिए आप उस बची हुई cold drink का क्या use कर सकते हो यह मैं आपके साथ share कर रही हूँ अब इसको आप एक जग में या किसी बाउल में डाल लें और इसमें अब हम मिलाएंगे चाट मसाला थोड़ा सा मिला रही हो आप अपने स्वाद के अनुसार मिला ले ना थोड़ा सा काला नमक भी डाल देंगे और नीबू का रस्म लाएंगे अपने स्वाद के अनुसार अब ये तियार हो गया है मसालेदार पोल्ड रिंक अब ले लेंगे कोई भी कुलफी आइसक्रीम मोल्ड पॉपसिकल के मोल्ड ले ले या फिर कागज के इस तरह के पेपर के गिलास ले सकते हो इसमें इसको डालेंगे उपर से लगाएंगे फॉयल पेपर और आईसक्रीम एस्टिक और इसको फ्रीजर में रग देंगे जबने के लिए यह जब चुकी है यह तीयार है इसको निकाल लेते है तो इसको मैं डाल रही हूँ पहले पानी में और इसके बाद हाद से थोड़ा सा रब करेंगे इससे इजली निकल आती है ये देखिया कितनी अच्छी बनकर त्यार हुई है ये त्यार हो गई है मसालेदार कोला पॉप्सिकल और इसको हमने बनाया है बिल्कुल वेस्ट हो अनार अक्सर हम घर पर लाते हैं और उसको चीलना भूल जाते हैं या फिर इसको चीलना थोड़ा सा टफ लगता है तो हम इससे चीलना एवाइड करते हैं बाकी के फ्रूट्स खाते रहते हैं ये थोड़ा से पीछे रखे रहते हैं और सूख से जाते हैं ये देखें जैसे सोग गए इतने सूक जाते हैं कि इसको काटना मुश्किल लगता है अगर ऐसा हो जाए तो आप क्या करें इसके लिए मां प्रिफ देरी इन आपने क्या करना है अनार को रखना बौल में और इसमें डालना है पानी तो पानी आपने लेना है गुन-गुने से यानि लूक्वरम से हलका से जाधा गर्म इतना डाल दे जिसमें की अनार जो है वो डूब जाए ऐसा करने से क्या होगा इसकी जो इसकी नहीं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी जिससे हम इसे काट पाएंगे और अंदर ज तरह में या में आपको अराम से कटकिया अनार चीलना लगता है शर्म लेकिन इस तरह से चिलीन तो बहुत ही आसानी से हो जाता है तो देखें आपने जहां-जहां इसमें आपको दिख रहा होगा थोड़ी धोडी दूर पर इसमें हमने इस तरह से कट लगाना नीचे तक नहीं काटना है और इस तरह से यह center में इसका जो white part भीसे निकाल देंगे हम इस पड़े इस तरह से देखेता से सारे दाने निकल गए हैं आप जयार तो अनार को гma метő करें फिर करें तब यह असानी से दाने निकल आते हैं तो बहुत ही असान रहता है और यह देखिए आप मैंने सूखे हुए दोनों अनार सूखे हुए थे उससे बड़ी असानी से दाने निकाल लियें तो यह बहुत अच्छी टिप है फ्रेंड्स कैसे लगी आपको आज की वीडियो अगर पसंद आई है तो आप इसे लाइक और शेर जुरूर कर देना साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ खुश रहें स्वस्त रहें थैंक्स वर वोच जींग